अवे फटीचर की ओलाद तिंपल तेरी गल्फरेंड है तो तू कुछ भी करेगा क्या? तुझे और तेरे फटीचर दोस्तों को कॉलेज के सबसे आलीशान क्लब हाउस में गुस्ते किस ने दिया? चल निकल यहां से! लकी यार, चलते हैं यहां से! कि राहुल का बाब कॉलेज का ट्रस्टी और शहर का सबसे ताकतवर बिजनसमैन है! इससे हम लड़ाई नहीं मोल ले सकते! राहुल कॉलेज का सबसे अमीर और पॉपिलर लड़का था! और वही लकी बहुत करी! लकी को अपनी कुस्मत और मेहनत से शहर के सबसे बड़े कॉलेज में अड्मिशन मिल गया था! इस कॉलेज में ज़्यादा तर अमीर बच्चे पढ़ते थे और वो सब लकी से नफरत कर दे थे! राहुल लेकिन लकी से इसलिए नफरत करता था! क्योंकि कॉलेज की सबसे पॉपिलर लड़की टिम्पल ने लकी को अपना बॉर्फरिंट बना लिया था! इस वज़ों से राहुल लकी को नीचा दिखाने से कभी नहीं चूखता था! लेकिन लकी आज कुछ अलगी मूड में था! लकी ने अपने दोस्त की बात को अंसुना कर दिया! अबे ओ राहुल! तू क्या मुझे यहां से बाहर निकालेगा? तू तो खुद अपने बाप के तुकडों पर पल रहा है! राहुल ये सुनकर आज बबूला हो बया! और उसने लकी और उसके दोस्तों पर हमला कर दिया! कि यह क्या कर दिया तुम लोग यहां से चले जाओ! मैं सब संभाल लूँगा! लकी के दोस्तों ने उसका साथ चोड़ने से साफ मना कर दिया! लेकिन लकी ने किसी तरह उनको वहां से भेजा राहुल को उसके दोस्त हॉस्पिटल ले गए लकी वापस अपने हॉस्टल जाके बैठा ही था कि तभी डिमपल आई और उसने लकी के मूँ बर सोर का तमाचा चड़ दिया तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई राहुल को हाथ भी लगाने की मैंने तुमको छोडने का फैसला तो बहुत पहले कर लिया था पर आज तुम्हें बता ही देती हूँ मुझे तो जैसे पटीचर के साथ अपनी जिंदगी नहीं बतानी लकी और अब से मैं राहुल की गुल्ट्रिंड हूँ इतना देख कर डिमपल वहां से चली गई लकी की जान सूख गई उसने कभी नहीं सोचा था कि डिमपल उसके साथ ऐसा कर सकती है लकी सदमे से लड़ी रहा था कि लकी के हॉस्टल के बाहर कई सारी गुंडों से भरी गाड़िया आके रुक गई सबसे लक्शूरियस गाड़ी में से राहुल का बाप निकला और उसने ऐलान किया लकी नाम का लड़का अगर खुद मेरे पैरों में लेट कर मेरे जूते चूम कर माफी मांग लेगा तो मैं उसे जान से नहीं मारूंगा सिर्फ उसकी हट भी पसली एक करूंगा उसके पास फैसला करने के लिए सिर्फ पांच मिनट है लकी होस्टल के बाहर आया और सिधा राहूल के डाड के पास गया राहूल के डाड लकी को देखकर मुस्तुराने लगे और अपना जूता आगे कर दिया लेकिन आगे जो हुआ उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की थी लकी ने आव देखाना ताव और राहुल के डाट तो एक खुसा जड़ दिया सारे गुंडों की सिट्टी पिट्टी घुम हो गई लेकिन सब ने लकी पर हमला कर दिया वो सब लकी को पीटने ही बाले थे कि कुछ ऐसा हुआ जो कोई सोच भी नहीं सकता था लकी ने कुछ ऐसा किया कि सारे गुंडे थर थर कापने लगे आखर क्या किया था लकी ने कि डर गए थे सारे गुंडे गरीब और फटीचर होके भी क्यों बिना डरे शहर के सबसे अमीर परिवार से फिड़ गया था लकी अब क्या होगा आगे पूरी कहानी जानने के लिए भी डाउनलोड कीजिए Pocket FM और सुने इंस्टा मिलियनेर पैसा प्यार और नफलत से भरपूर एक शांदार आडियो सीरी